Welcome to student, this is S two. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BA second semester co curricular exam के बारे में। इससे पहले हमने यूनिट नंबर वन को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से हम यूनिट नंबर टू को शुरू करेंगे, जो आपके तंत्रिका तंत्र और बेहोशी से संबंधित होगा। यदि अभी तक आपने प्रीवियस यूनिट्स को कंप्लीट नहीं किया है तो प्लीज़ मैं आपको वीडियो का और प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से अपने प्रीवियस यूनिट को कंप्लीट कर सकते हैं। यदि आपके पास बीए में इंग्लिश सब्जेक्ट है तो उसका भी मैंने सेमेस्टर वाइज कोर्स पूरा किया हुआ है, उसको आप अपने आराम से अपनी सहूलियत के हिसाब से कंप्लीट कर सकते हैं। यदि किसी प्रकार का कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने का। और चैनल से जुड़े रहने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपने दोस्तों के साथ उसको शेयर कीजिए जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। मूव करते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, नेत्रों की गति से संबंधित तंत्रिकाएं हैं, मतलब जो आपकी आंखों के अंदर मूवमेंट होता है उससे संबंधित ऐसे कौन से तंत्रिका का मतलब होता है न्यूरॉन, तो ऐसे कौन से न्यूरॉन्स हैं जो आपकी आई मूवमेंट से संबंधित होते हैं। तो इसका राइट आंसर है आपका इनमें से सभी, मतलब नेत्र प्रेरक, उदीवर्तनी और चक्रक, ये सारे के सारे आपके मोमेंट ऑफ आई इससे संबंधित होते हैं। त्रिधारा नाड़ियाँ ट्राइजेमिनल नर्व्स किस चीज़ से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है इनमें से सभी, जैसे कि जबड़े की मांसपेशियों की गति से संबंधित, जीभ स्वाद का अनुभव करती है इससे संबंधित, और चेहरे की गति से संबंधित। क्वेश्चन नंबर थ्री, मानवीय एवं पाशविक प्रवृत्तियों का भेद मस्तिष्क के किस भाग के द्वारा होता है? मतलब जो आपकी मानवीय, मानवीय मतलब एक प्रकार से जो अच्छी एक्टिविटीज होती है वे प्लस पाशविक प्रवृत्तियाँ जो नेचुरल एक्टिविटीज होती है जिनमें मोरलिटी का कोई संबंध नहीं होता, तो ये माइंड के, ब्रेन के किस हिस्से के द्वारा कंट्रोल होती है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर है आपका प्रमस्तिष्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तंत्रिका शोध से क्या तात्पर्य है? तंत्रिका शोध का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है परिसरीय तंत्रिकाओं से संबंधित किसी प्रकार का विकार। तंत्रिका शोथ समझ लीजिए, शोथ का मतलब होता है एक प्रकार का पैथो, मतलब पैथ, एक प्रकार की बीमारी, तंत्रिका से संबंधित बीमारी, आप इसको ऐसा मान सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, तंत्रिका तंत्र के कौन से प्रकार में मस्तिष्क अथवा सुषुम्ना की सहायता के बिना ही तंत्रिकाएं क्रियाशील रहती है? तंत्रिका तंत्र के कौन से प्रकार, मतलब ऐसा कौन सा तंत्रिका तंत्र का प्रकार है जिसमें बहुत सारी तंत्रिकाएं ऑटोमेटिकली एक्टिवेट रहती हैं? इसका राइट आंसर है आपका स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। ठीक है, ऑटोनोमस, अब ऑटोमेटिकली काम करता है। प्रतिवर्ती क्रिया का उदाहरण क्या है? इसका राइट आंसर है आपका इनमें से सभी, जैसे कि सोते से पेट या हाथ खुजाना, प्रतिवर्ती का मतलब होता है रिफ्लेक्टिव। आपकी बॉडी के अंदर कुछ हरकत हुई और फिर उसके बाद कोई दूसरी हरकत हुई, है ना, मतलब पहली कोज से दूसरा इफेक्ट आना। तीव्र प्रकाश में पुतलियों का सिकुड़ना, तेज आवाज सुनकर चौंक जाना, तो ये सारी आपकी प्रतिवर्ती या रिफ्लेक्टिव या एक प्रकार रेस्पॉन्सिव मान सकते हैं आप इनको। ग्यारह जोड़ी गैंग्लिया पाए जाते हैं कहाँ पर? इसका राइट आंसर है आपका वक्स, वक्स बोले तो छाती। फिशर क्या है? इसका राइट आंसर है आपका मस्तिष्क के बाहरी और उभरे, मस्तिष्क में बाहरी और उभार किए धारियों में पाए जाने वाली गहराइयाँ। अब ये आपको थोड़ा समझ लेना चाहिए, जब आपको बायोलॉजी के अंदर आपके ब्रेन को पढ़ाया जाता है तो उनके बीच में ऐसे ऐसे करके एक आकृति होती है, तो बीच में कुछ गहरा गहरा जगह होती है, इन गहरी जगह को ही आप फिशर बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है न्यूरॉन क्या है? न्यूरॉन अपने आप में क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका यह सूत्रों सहित तंत्रिका कोशिका है। यह सूत्रों, सूत्रों का मतलब होता है गुणसूत्र, क्रोमोसोम्स जिसको बोला जाता है। तो ये न्यूरॉन जो होंगे इनमें आपको क्रोमोसोम्स मिलेंगे, गुणसूत्र मिलेंगे और तंत्रिका तंत्र में ये काम करते हैं, है ना। तंत्रिका कोशिका जिसको बोला जाता है, सेल बोला जाता है एक प्रकार से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा तंत्र संपूर्ण शरीर को सुचारू रूप से संचालित, नियमित और नियंत्रित करने हेतु व्यवस्थापक और नियंत्रक का कार्य करता है? इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो आपकी बॉडी को पूरी तरह से बैलेंस करने का, कंट्रोल करने का काम करता है? इसका राइट आंसर है आपका तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? पादप बोलेंगे पौधों से संबंधित, ठीक है। राइट आंसर है इसका साइटोकाइनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपका, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। दो तंत्रिका मतलब समझ लीजिए आप न्यूरॉन्स, दो न्यूरॉन्स के बीच में एक खाली जगह होती है जहां पर वे एक दूसरे को कनेक्ट करने, मतलब चैनल्स मान लीजिए वहां पे कुछ चैनल होते हैं जो एक, एक दूसरे को कनेक्ट करते हैं, उस खाली स्पेस को, उस खाली जगह को क्या बोला जाता है? इसका राइट आंसर है आपका, इसका राइट आंसर है आपका सिनेप्स, ठीक है। ये कंफ्यूजन में हो गया था, सिनेप्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मस्तिष्क उत्तरदायी है किस चीज के लिए? सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर का संतुलन बनाने के लिए या किसके लिए? तो इसका राइट आंसर है ये सभी। अगला क्वेश्चन है प्रतिवर्ती क्रिया का नियंत्रण कौन करता है? रिफ्लेक्सिव जो एक्शन होते हैं आपके, इनका कंट्रोल कौन करता है? इसका राइट आंसर है आपका रीढ़ रज्जु के द्वारा, जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड होती है उसके द्वारा। अगला क्वेश्चन है तंत्रिका तंत्र का कार्य क्या होता है? इसका राइट आंसर है आपका उत्तेजनशीलता। जो तंत्रिका तंत्र होता है वो जैसे ही किसी प्रकार की कोई स्टिमुलस या कोई आप, आपके चारों तरफ किसी प्रकार की कुछ एक्टिविटी होती है उसके प्रति रिस्पॉन्ड देना, उसके प्रति सेंसिटिव होना, ये तंत्रिका तंत्र का कार्य होता है। अगला क्वेश्चन है, साधारण क्रिया की तुलना में प्रतिवर्ती क्रिया शीघ्र होती है क्योंकि साधारण क्रिया का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? अभी बताया गया था। इसका राइट आंसर है आपका, यदि हम एक पॉइंट आपका रीढ़ रज्जु या स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा और दूसरा भी पोर्शन है इसका, इसका आंसर है सेरिब्रम द्वारा। सेरिब्रम जो कि आपके ब्रेन का एक पार्ट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रतिवर्ती चाप बनता है किस चीज से? इसका राइट आंसर है आपका संवेदी संवेदांग रीढ़ रज्जु पेशी से। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रिया का उचित उदाहरण है। प्रतिवर्ती क्रिया मैं बार बार बोल रहा हूँ रिफ्लेक्सिव एक्शन, ठीक है। प्रतिवर्ती क्रिया का उचित उदाहरण यहाँ पर क्या होगा? इसका राइट आंसर है आपका यकायक नेत्र के सामने तेज रोशनी फेंकने पर नेत्र झपकना, ये आपका रिफ्लेक्सिव एक्शन होगा। मतलब मैंने आपको पहले बोला है, कोज होगा तो इफेक्ट आएगा, नहीं होगा तो नहीं आएगा। जब तक आंख के सामने रोशनी नहीं थी तब तक झप पलक नहीं झपकी थी, अचानक वाली पलक है ना, नॉर्मल तो झलकती रहती है, इसमें ये आपका अनकंट्रोल होती है, है ना। दो प्रकार की क्रियाएं होती है, वॉलेंट्री और अनवॉलेंट्री। वॉलेंट्री वे होती है जब आप डिसीजन लेते हैं तब होती है, अनवॉलेंट्री वे होती है जब आप डिसीजन ना भी लो तब भी होती है। आपकी धड़कन अपने आप ही धड़क रही है, आप इसको कितना भी कह जाओ अब रुको तब धड़को, ये आपकी सुनेगी नहीं, सीधी सी बात है, ठीक है। सांस जो होती है आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, आप उसको रोक सकते हैं, आप उसको चला सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुत्ते के मुंह में लार का स्त्रावण बिना भोजन देखे घंटी बजने पर ही होने लगा, यह अधिगम प्रक्रिया क्या कहलाएगी? इसका राइट आंसर है आपका प्रतिबंधित प्रतिक्रिया, प्रतिबंधित प्रतिवर्ती क्रिया। ये एक एक्सपेरिमेंट किया था आईपी पावलोव करके एक साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने कुत्ते के जो लार सिस्टम है उसके ऊपर किया था और एक फेक स्टिमुलस प्रेजेंट करके रियल एक्टिविटी को करवाना, ये उनका मेन उद्देश्य था, जो बच्चों के डेवलपमेंट से संबंधित है और जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट लर्निंग का एक थ्योरी भी है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का कौन सा भाग ताप नियंत्रित करता है, टेम्परेचर को कंट्रोल करता है? इसका राइट आंसर है आपका हाइपोथैलेमस। अगला क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य के मस्तिष्क का भार कितना होता है? इसका राइट आंसर है आपका 1300 से 1400 ग्राम। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में मेरु तंत्रिकाएं कितनी जोड़ी होती है? मेरु जो आपकी रीढ़ की हड्डी होती है उसमें कितनी तंत्रिकाएं होती हैं पेयर्स की फॉर्म में? तो इसका राइट आंसर आपका बनता है इकतीस, थर्टी वन। अगला क्वेश्चन, मनुष्य के मस्तिष्क का कौन सा भाग सर्वाधिक विकसित होता है? इसका राइट आंसर है आपका प्रमस्तिष्क, जिसको आप सेरिब्रम बोलते हैं। मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कंट्रोल करता है। देखो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा भी आपके ब्रेन का ही एक लोअर वाला पार्ट होता है, ठीक है। तो ये किस चीज़ को कंट्रोल करता है? इसका राइट आंसर है आपका अनैच्छिक क्रियाएं, ऐसी क्रियाएं जो ऑटोमेटिकली होती रहती हैं। क्वेश्चन नंबर 25, पिट्यूटरी ग्रंथि की पश्चपाली से निकलने वाला कौन सा हार्मोन है? इसका राइट आंसर है आपका वासोप्रेसिन। जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उसके पिछले हिस्से से निकलने वाला जो हार्मोन होता है इसको वासोप्रेसिन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है कहाँ से? इसका राइट आंसर है आपका लैंगरहैंस की दीपिकाएं अग्नाशय, जिसको पेनक्रियाज बोला जाता है, ठीक है, वहां से निकलता है। मनुष्य के मस्तिष्क में पाए जाने वाली अंतःस्रावी ग्रंथि है। अंतःस्रावी ग्रंथि वे होती है जो आपकी बॉडी के अंदर डायरेक्टली जो हार्मोन रिलीज होते हैं वो डायरेक्ट ब्लड में मिल जाते हैं, ठीक है। तो इनमें कौन सा है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर है आपका पीयूष, जिसको पिट्यूटरी ग्लैंड भी बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा पादप हार्मोन है? पादप का मतलब होता है पौधों में पाए जाने वाला हार्मोन है। इसका राइट आंसर है आपका जिब्रेलिन। अगला क्वेश्चन है, मादा लिंग हार्मोन है। फीमेल के अंदर जो ऐसा हार्मोन जो ये तय करता है कि कोई बच्चा फीमेल बनेगा या क्या बनेगा, मेल बनेगा कि फीमेल बनेगा, यदि वो हार्मोन रिलीज ही ना हो तो आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है। तो ये चीज़ डिसाइड करने वाला हार्मोन की कोई फीमेल है या बनेगा बच्चा, तो कौन सा ऐसा हार्मोन है? इसका राइट आंसर है आपका एस्ट्रोजन। तो याद रखिएगा, एस्ट्रोजन जो होता है वो फीमेल को डिसाइड करता है। यदि किसी बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा है तो उसके अंदर औरतों वाले गुण आने शुरू हो जाएंगे, और यदि किसी के अंदर एंड्रोजन नाम का हार्मोन है उसके अंदर मेल वाले गुण आने शुरू हो जाएंगे। मेल बोले तो उसको दाढ़ी वगैरह आ जाएगी, उसकी आवाज़ भारी हो जाएगी, उसके जेनाइटल्स आदमियों जैसे होंगे। तो ये आप समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीटोसिन का स्त्रवण कहाँ से होता है? इसका राइट आंसर होगा आपका पिट्यूटरी ग्लैंड से, ऑक्सीटोसिन। अगला क्वेश्चन है, उन हार्मोन का नाम लिखिए जिनका उपयोग बिना निषेचन के बीज रहित फल प्राप्त करने में बीज रहित फल प्राप्त करने में किया जाता है या बीज रहित फलन को प्रोत्साहित करने में किया जाता है? मतलब आपको ये बताना है, एक ऐसा हार्मोन है जो ऐसे बीजों, मतलब जो बीजों से संबंधित है, चाहे वो बीज फलन, फलन मतलब जो डायरेक्ट हमको फल से ना प्राप्त होते हो और किसी मेथड से प्राप्त होते हो, तो इसमें कौन सा हार्मोन ऐसा है? इसका राइट आंसर है आपका जिब्रेलिन्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका बनता है, किस हार्मोन की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। ऐसे कौन सा हार्मोन है जिसकी वजह से मधुमेह का मतलब होता है डायबिटीज, तो इसका राइट आंसर आपका बन जाता है इंसुलिन। इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाता है। कौन सा पादप हार्मोन कोशिका विभाजन में सहायक है? ऐसा कौन सा हार्मोन है जो पौधों में पाया जाता है जो सेल डिवीजन में काम आता है? इसका राइट आंसर है आपका साइटोकाइनिन। अगला क्वेश्चन है, पतझड़ से संबंधित हार्मोन कौन सा है? मतलब पत्ते जो झड़ते हैं क्यों, तो उसमें कौन सा हार्मोन सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? इसका राइट आंसर है आपका एब्सिसिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क का कौन सा भाग मस्तिष्क एवं सुषुम्ना को जोड़ने का कार्य करता है? सुषुम्ना जो रीढ़ की हड्डी के अंदर स्पाइनल कॉर्ड है, या आ, इस वाले पोर्शन को आप मानेंगे, मतलब जो आपका ब्रेन है वो ऊपर वाला हिस्सा है, उससे नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसको सुषुम्ना बोलेंगे। रीढ़ की हड्डी या उसके अंदर जो स्पाइनल कॉर्ड होती है उसको उसको जोड़ने वाला जो भाग होता है उसको क्या कहा जाता है, आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका मस्तिष्क पुच्छ। ठीक है, मस्तिष्क का पिछला भाग, नीचे वाला भाग आपकी स्पाइनल कॉर्ड से जुड़ा हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है, बुद्धिमान व्यक्ति के परमस्तिष्क में धूसर द्रव, धूसर का मतलब होता है ग्रे लिक्विड मान लीजिए, है ना, ग्रे फ्लूइड जिसको आप बोलते हैं, की मोटाई कैसी होती है? यदि कोई इंटेलिजेंट व्यक्ति है तो उसके ब्रेन के अंदर जो ग्रे फ्लूइड होता है वो कैसा होता है, आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका अधिक। इंटेलिजेंट आदमी के अंदर जो आपका ग्रे लिक्विड है उसकी मोटाई अधिक होती है, मतलब ज़्यादा गाढ़ा होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क के किस भाग को शरीर के संतुलन का केंद्र माना जाता है? आपकी बॉडी जो बैलेंस रहती है वो आपके ब्रेन के किस हिस्से द्वारा कंट्रोल होती है? इसका राइट आंसर है आपका अनुमस्तिष्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, बुद्धि एवं ज्ञान का केंद्र माना जाता है। जो आपके इंटेलिजेंस होता है, नॉलेज वाला पोर्शन होता है, उसका संबंध आपकी बॉडी में किस भाग से है, किस हिस्से से है? तो इसका राइट आंसर आपका बनता है प्रमस्तिष्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तंत्रिका कोशिका से अनेक सूत्र निकलते हैं जिन्हें कहा जाता है। जो आपके तंत्रिका जो न्यूरॉन होते हैं वहाँ से कई सारे लिंक्स सूत्र निकलने वाले होते हैं, कई सारे चैनल्स हैं, उन्हें क्या कहा जाता है आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका हैंड्राइट्स। हैंड्राइट्स मेरे हिसाब से गलत है, इनको डेंड्राइट्स बोला जाता है जहाँ तक मेरी मेमोरी काम कर रही है। ठीक है, कंफर्म करके आप कमेंट कर दीजिएगा। ठीक है, डेंड्राइट्स। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क की सबसे भीतरी झिल्ली को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर है आपका मृदुतानिका। अगला क्वेश्चन, नाड़ियों पर चढ़ा आवरण किस वसा युक्त पदार्थ द्वारा निर्मित होता है? आपकी जो नाड़ियाँ होती है, नसें होती हैं, उनके ऊपर जो आ, मतलब जो नसों के ऊपर नस मतलब खाली जगह होती है, खाली जगह के अंदर ब्लड बहता है, तो वो जो पाइप बना होता है नसों का, वो किससे बना होता है आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका माइलिन, ये माइलिन से बना हुआ होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में कौन सा स्ट्रोक का कारण बन सकता है? स्ट्रोक का मतलब आप समझ लिए हार्ट अटैक। ठीक है, इसका राइट आंसर है आपका मस्तिष्क में एक धमनी में थक्का जम जाना। यदि कोई धमनी है, मतलब धमनी आप समझ लीजिए बड़े वाली नस मान लीजिए आपकी बॉडी के अंदर होती है, यदि उसके अंदर ब्लड क्लोट हो जाता है, खून जम जाता है, तो आदमी को हार्ट अटैक आ सकता है। अगला क्वेश्चन है आपका, बिजली से चलने बिजली से जलने का इलाज करते समय आपको सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? किसी को बिजली का मतलब बिजली के द्वारा जल गया, वो बर्न हो गया, उस स्थिति में क्या करना चाहिए? इसका राइट आंसर है आपका खतरे की जांच करें और सुनिश्चित करें कि विद्युत स्रोत से संपर्क टूट जाए। सबसे पहले ये देखना है कि भाई बर्न का मतलब आप समझ लीजिए कि जब बिजली का करंट लगता है तो वो बॉडी को पूरी तरह से डैमेज कर देता है, उससे जो बॉडी के अंदर पाया जाने वाला लिक्विड है उसको ख़त्म कर देता है बिजली जो हाई वोल्टेज होती है। ठीक है, हल्की फुल्की बिजली सिर्फ झटका देती है, बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करती, लेकिन हाई वोल्टेज से आपकी बॉडी के अंदर फायर तक लग सकती है, वो इतना खतरनाक होता है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए, ये चेक करना चाहिए कि उसको अभी भी बिजली पकड़े हुए है या कि छूट गया है, कहीं ऐसा ना हो आप बचाने के चक्कर में आप भी फंसो, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट काम है। अगला क्वेश्चन है, खुला फ्रैक्चर क्या है? जो ओपन फ्रैक्चर है वो मैंने फर्स्ट यूनिट में भी डिस्कस किया था, यदि अभी तक आपने नहीं देखा तो आप देख लेंगे। इसका मतलब क्या होता है, खुला फ्रैक्चर क्या होता है आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका एक फ्रैक्चर जिससे त्वचा फट जाने पर हड्डी उजागर हो जाती हो। कई बार कुछ फ्रैक्चर ऐसे होते हैं, इतने भयंकर होते हैं कि हड्डी तक दिखने लगती है, मतलब मांस पूरा फट जाता है और हड्डी दिखती है डायरेक्ट, उसको खुला फ्रैक्चर बोलेंगे। और इसका उल्टा बंद फ्रैक्चर, मतलब फ्रैक्चर हड्डी टूट गई है लेकिन ऊपर जो मसल्स है या जो स्किन है वो डैमेज नहीं हुई है, अंदर ही अंदर टूटी हुई है। अगला क्वेश्चन है, गंभीर रक्त हानि में कौन सी स्थिति विकसित होगी? मान लो कि कोई इंजरी हो गई और ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो गया, उस स्थिति को क्या कहा जाएगा? इसका राइट आंसर है आपका हाइपोवोलेमिया। क्या बोलेंगे? हाइपोवोलेमिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सेरेब्रल पाल्सी, ये एक दिमागी बीमारी है और ये जेनेटिकल भी होती है कई बार। इसमें जो ब्रेन होता है वो पूरी तरह से डेवलप नहीं होता, आधा अधूरा डेवलप होता है, जिसकी वजह से बच्चे के अंदर जो शारीरिक हरकतें हैं वो भी आधी अधूरी सी होती हैं। तो शरीर के किस भाग में न्यूरॉन्स को प्रभावित करती है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये आपके ब्रेन से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर आपका बन जाएगा मस्तिष्क। ठीक है, ये आप इसको बोल सकते हैं इमेच्योर डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आनुवांशिक बीमारी है जिसके कारण मस्तिष्क में न्यूरॉन नष्ट हो जाते हैं? ऐसी कौन सी जेनेटिकल बीमारी है? दिमाग ठीक होता है लेकिन धीरे धीरे वो डेड होना शुरू हो जाता है, आप ऐसा मान लीजिए। इस बीमारी को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर है आपका हंटिंगटन की बीमारी, हंटिंगटन सिंड्रोम ऐसा बोल सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मानव तंत्रिका तंत्र में क्या शामिल है? ह्यूमन नर्वस सिस्टम के अंदर क्या इंक्लूडेड है? इसका राइट आंसर है आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। ठीक है, दोनों आएंगे आपके। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव शरीर में स्वायत्त तंत्रिका तंत्र, ऑटोनोमस ऑटोमेटिक जो काम करने वाला सिस्टम है, का क्या कार्य है, आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका आंतरिक वातावरण को नियंत्रित करने का कार्य करना। कार्पस कोलोजम क्या है? इसका राइट आंसर है आपका एक तंत्रिका मार्ग जो दाएं और बाएं गोलार्ध को जोड़ता है। जो लेफ्ट हेमिस्फेयर है, राइट हेमिस्फेयर है, जो आपके ब्रेन के अंदर होते हैं, उनको जोड़ने का जो लिंक है उसको कार्पस कोलोजम बोला जाता है, है ना। लेफ्ट माइंड और लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन को जोड़ने का जो पॉइंट है उसको कार्पस कोलोजम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, गर्भाधान के बाद चौथे सप्ताह में तंत्रिका ट्यूब में तीन प्रकार की सूजन हो जाती है। मतलब जब प्रेगनेंसी होती है चौथे वीक में तंत्रिका ट्यूब उसमें किसी प्रकार की सूजन हो जाती है और तीन प्रकार की होती है, तो कौन-कौन सी सूजन होती है आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन। ठीक है, ये हिंद नहीं है, हिंड है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का हिस्सा है? स्वायत्त मतलब वही ऑटोमेटिक वाला, तो इसमें आपका राइट आंसर बन जाता है परिधीय तंत्रिका तंत्र, स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का हिस्सा, हाँ ठीक है, परिधीय तंत्रिका तंत्र, पैर, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जो होता है वो आपका ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम से लिंक होता है। कौन सी संरचना टेक्टम का हिस्सा है आपको ये बताना है, तो इसका राइट आंसर आपका बन जाता है पेरियाक्वेडेंटल ग्रे। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से सामान्य तौर पर अभिवाही नसें संवेदी, वन सेकेंड, यस, दिए गए विकल्पों में सामान्य तौर पर अभिवाही नसें संवेदी जानकारी ले जाती हैं। मतलब सीधा आप समझ लीजिए, आपकी बॉडी के अंदर जो इंफॉर्मेशन है उसको लाने ले जाने का काम आपके न्यूरॉन करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बोला है अभिवाही नसें जान संवेदी जानकारी ले जाती हैं। अभिवाही का मतलब जो आपके न्यूरॉन्स होते हैं वो जानकारी को बाहर की तरफ ले जाते हैं। बाहर की तरफ ले जाने का मतलब आप समझ लीजिए, आप खड़े हैं, आपके बराबर में गर्म कोई चीज़ है, आपका हाथ उससे लग गया, तो ये जानकारी आपके ब्रेन तक लेकर के आएंगे, फिर ब्रेन से जानकारी बाहर आपकी बॉडी पर आएगी और कहेगी कि वहाँ से अपने हाथ को हटा लो। ये बहुत ही क्विक स्पीड से होता है। आप किसी चीज़ को टच करते हो तुरंत ब्रेन रिएक्शन करते हैं, हटाओ वहाँ से, जल जाएगा। ठीक है ना। तो आपको से यही पूछा गया है कि कौन सा सिस्टम आपको सपोर्ट करता है जानकारी को ले जाने में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका बनता है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। जो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, इसमें पूरा आपका स्पाइनल कॉर्ड और जो आपका ब्रेन होता है वो मुख्य भूमिका निभाता है, क्योंकि पूरी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, उस पर फिर प्रोसेस करना, प्रोसेस करके डिसीजन लेना और डिसीजन लेकर के फिर उसको पास करना, ये इसमें पूरा आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम का बहुत बड़ा हाथ होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जलने की तीन अलग-अलग स्थितियों को नाम दिए गए हैं, मतलब कहते हैं ना first third degree burn, second degree burn, है ना, तो इनको क्या बोला गया है आपको ये बताना है। तो इसका राइट आंसर है आपका सतही, आंशिक मोटाई और पूर्ण मोटाई। बर्न किसका होता है? स्किन का। तो कई बार स्किन ऊपर ऊपर से जलती है, कई बार वो थोड़ी ज़्यादा जल जाती है और कई बार वो पूरी जल जाती है। तो जब स्किन पूरी जल जाती है तो आपकी जो बॉडी के अंदर इंटरनल पार्ट्स हैं वे भी जलना शुरू हो जाते हैं। आपकी स्किन आपके बॉडी के अंगों को प्रोटेक्ट करने का काम करती है। यदि स्किन का इंजरी हो जाती है तो जो आपके बॉडी के अंदर दूसरे बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, लीवर, किडनी, हार्ट, यदि यहाँ तक इंजरी पहुँच गई तो आपकी जान को बचाना बहुत मुश्किल काम हो जाता है। लेकिन यदि आपकी स्किन पर ही इंजरी रह गई तो आपको बचाना बहुत आसान काम है। अगला क्वेश्चन है, बेहोशी क्या है? What is unconsciousness? ठीक है, इसका राइट आंसर है आपका चेतना की एक संक्षिप्त, चेतना का एक संक्षिप्त नुकसान। बेहोशी का मतलब होता है जो आपका होश है, जो आपको बाहर से जानकारी इकट्ठी करने में सपोर्ट करता है, उसको डिस्टर्ब करना बेहोशी है। मान लो कि मैं किसी चीज़ को अपने हाथ से छूता हूँ तो इसको मुझे पता चलता है कि मैंने किसी चीज़ को छुआ है, लेकिन मैंने उस हाथ की किसी उंगली में इंजेक्शन लगा दिया, अब मैं उससे किसी चीज़ को छूऊंगा तो पता नहीं चलेगा। तो बेसिकली मैंने क्या किया, जो सेंसिटिव, सेंसिटिविटी थी, जो सेंस करने की एक प्रोसेस था, मैंने उसको डिस्टर्ब कर दिया, जिसकी वजह से मुझे अब पता ही नहीं चल पा रहा है कि इस फिंगर से मैं किसी को छू रहा हूँ कि नहीं छू रहा हूँ, गर ठंडा है कि गर्म है कि क्या है। अगला क्वेश्चन है, किसी पीड़ित व्यक्ति के, किसी पीड़ित, पीड़ित व्यक्ति के नक्सीर से रक्त स्राव को नियंत्रित करने के लिए आप क्या करेंगे? मतलब यदि किसी को नक्सीर हो गई, नक्सीर का मतलब होता है नाक से अचानक से ब्लड निकलना शुरू हो गया। इसके कई कारण होते हैं, गर्मी भी एक कारण होता है, है ना। तो मेनली तो गर्मी होता है या कोई चोट लग गई नाक पर, उसकी वजह से भी हो जाता है। तो यहाँ पर यदि नक्सीर हो जाती है, नोज से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, तो क्या करना चाहिए? क्वेश्चन ये है। इसका राइट आंसर है आपका, आराम से नीचे बैठ जाएं, फिर आगे की तरफ झुक जाएं और नाक के नरम हिस्से की चुटकी ले। चुटकी लेगा मतलब होता है इसको आराम से थोड़ा सा पकड़ ले। अगला क्वेश्चन है, मानव तंत्रिका तंत्र कई प्रकार के कार्यों में सक्षम है, निम्नलिखित में से तंत्रिका तंत्र की मूल इकाई क्या है? जो आपका ह्यूमन नर्वस सिस्टम है ये बहुत सारे काम करता है, सारे काम यही करता है, ऐसा मान लीजिए आप। तो तंत्रिका तंत्र की मूल इकाई बेसिकली इस जो पूरा ह्यूमन नर्वस सिस्टम है ये बनता किन चीज़ों से है, फाउंडेशन क्या है इसकी, तो इसका राइट आंसर आपका बन जाता है न्यूरॉन। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, न्यूरॉन कोशिका निम्नलिखित में से किस भाग में बनी होती है? जो आपका न्यूरॉन होता है ये कहाँ पर बना होता है, आपको ये बताना है। इसका राइट आंसर है आपका ये सभी। इसमें मतलब आप ऐसा समझिए जो न्यूरॉन होता है उसके पार्ट कौन कौन से हैं, तो अक्षन, अक्ष तंतु है जिसको एक्सोन बोला जाता है, डेंड्राइट और न्यूक्लियस। ठीक है, न्यूक्लियस इसका ब्रेन होता है, डेंड्राइट इसके एक्सटर्नल चैनल होते हैं और एक्सोन इसका एक हेड पार्ट होता है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया। यदि कोई दिक्कत है, डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अदरवाइज अपने कोर्स की पूरी तरीके से तैयारी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, उनसे भी सब्सक्राइब करवाइए ताकि चैनल अच्छे से ग्रो हो सके और मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। उसी प्रकार से मैं आपकी हेल्प करता रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care, God bless you. इस यूनिट के सेकंड पार्ट में मिलेंगे जहां पर मैं इस यूनिट को कंप्लीट कर दूंगा, क्योंकि इससे आगे भी कई सारे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस है। Thank you very much, take care.